Hello and welcome to Desi Pataka. मैं हूं आराधना आपके साथ। दोस्तों, elvish yadav बुरा फंसेंगे। जी हां, आपको बता दूं, कानूनी पचड़े में फंस गए हैं एल्विश और जल्द ही गिरफ्तारी भी हो सकती है। पिछले साल जो रेव पार्टी का केस हुआ था, जिसमें पांच लोगों की गिरफ्तारी की थी नोएडा पुलिस ने और एल्विश से पूछताछ भी की थी। अब यहां पर जो एफएसएल जांच हुई थी, उसके जो सैम उसके लिए जो सैंपल्स भेजे गए थे जयपुर में, उसका रिजल्ट आ चुका है और रिपोर्ट में आया है कोबरा के जहर का, कोबरा जो सांप होते हैं उनका जहर जो है वो पाया गया है और अब कहीं ना कहीं एल्विश की जो मुश्किलें हैं वो बढ़ेंगी। क्या है पूरा मामला आपको विस्तार से इस वीडियो में समझाऊंगी, पर उससे पहले आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों, ये मामला पिछले साल का है जब मेनका गांधी यानी कि एनजीओ पीएफए ऑर्गेनाइजेशन के जो एनिमल वेलफेयर ऑफिसर हैं गौरव गुप्ता, उन्होंने नोएडा पुलिस में जाकर elvish yadav के खिलाफ शिकायत की थी और एफआईआर करवाई थी। इस एफआईआर में यह लिखा गया था कि एल्विश जिंदा सांपों के साथ दिल्ली एनसीआर के फार्म हाउस में न सिर्फ वीडियो शूट कराता है, बल्कि गैर कानूनी तरीके से रेव पार्टियों में इन सांपों के जहर का इस्तेमाल भी होता है। इस रेव पार्टी में फॉरेनर्स लड़कियां भी शामिल होती हैं और यह भी आरोप था कि इन पार्टियों ने में, अ, स्नेक वेनम यानी कि सांप का जो जहर है और दूसरे तरीके के ड्रग्स का भी इस्तेमाल किया जाता है। अब इस केस में जो राहुल यादव है उसका एक ऑडियो क्लिप सामने आया था जिसमें उसने पीएफए मेंबर को बताया था कि उसने एल्विश की पार्टी में भी ड्रग्स पहुंचाई थी और पुलिस को राहुल के पास से 20 एमएल जहर मिला था। हालांकि एल्विश ने बार-बार ये कहा है कि मैं निर्दोष हूं और जो आरोप मुझ पर लगाए जा रहे हैं वो पूरी तरीके से इनवैलिड हैं और यूपी पुलिस और सीएम जो हैं हमारे आदित्यनाथ योगी यूपी के, उनसे उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि अगर मेरे खिलाफ 1% भी ये साबित हो गया तो मैं पूरी की पूरी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूं और मेरा इस मामले से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है। लेकिन अब जो ये सैंपल्स आए हैं उसके बाद कहीं ना कहीं एल्विश की मुश्किलें बढ़ सकती हैं, क्योंकि एल्विश का नाम इस केस में है, प्रूफ्स भी पुलिस के पास हैं। अब देखना होगा कि bigg boss ott season 2 के विजेता एल्विश किस तरीके से अपनी जो इनोसेंस है उसको प्रूव करेंगे। आप क्या कहेंगे कमेंट्स में आप जरूर लिखें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।